अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज मैं आपको पंजाबी समोसा बनाना सिखाऊंगी। पंजाबी समोसा जो है ये अक्सर बहुत से हलवाई बनाते हैं और इसकी ख़ासियत ये होती है कि ये काले मसाले की samosa होती है। तो देखते हैं इसके लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आएगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, जो है Nishi Loves Cooking. इसके लिए हमें चाहिए होगा आधी दालचीनी और एक चम्मच भरकर अनारदाना। यह अनारदाना जो है ये खट्टा अनारदाना है और ये पंजाबी समोसा में पड़ता है। एक चम्मच ज़ीरा, एक चम्मच दगड़ फूल और एक बड़ी इलायची, दो तेज़ पत्ता जिसे मैंने आधा काट लिया है, चार लौंग और एक चम्मच भरकर धनिया। इन सबको मैं ग्राइंड कर लूँगी मिक्सर में और इसे इस तरह से एक पाउडर बना देंगे। अब यहाँ पर मेरे पास है जो पाउडर मैंने बना कर रखा है सूखे मसालों का, एक चम्मच हल्दी, एक चम्मच हींग, तीन चम्मच धनिया और हरी मिर्च का पेस्ट। यहाँ पर मैंने आधी छोटी गड्ढी धनिया और तीन से चार हरी मिर्च की यूज़ की है। एक चम्मच भरकर यहाँ पर हमारे पास है अदरक, जिसे हमने मोटा क्रश कर लिया है। यहाँ पर हमारे पास है चार बड़े मीडियम साइज़ के आलू, जिसे हमने प्रेशर कुक कर लिया है। और यहाँ पर है हमारे पास सौ ग्राम मटर, जिसे हमने बॉईल करके रखा है। ये हमने फ्रेश मटर यूज़ किया है तो ये बॉईल करने में काफ़ी आसान होता है। अब हम इन चारों प्रेशर कुक किए हुए आलू को लेकर हम इस तरह से अपने हाथों से क्रश कर लेंगे। इसे बहुत बारीक मैश नहीं करना है, बल्कि इसे थोड़ा मोटा-मोटा क्रश करना है। अब हमने एक कढ़ाई में एक चम्मच तेल ऐड कर दिया है। तेल के गर्म होने पर हम इसमें हींग का तड़का देंगे। तो हम इसमें अब अपना हींग ऐड कर देंगे। हींग ऐड करके हम इसमें अदरक क्रश किया हुआ वो भी ऐड कर देंगे और इसे एक से दो मिनट तक मीडियम आंच पर पकाएंगे। फिर हम इसमें मटर भी शामिल कर देंगे और उसे ऐड करके हम इस तरह से मिक्स कर लेंगे। अब एक से दो मिनट बाद हम इसमें बाकी के मसाले ऐड कर देंगे, जो हमारा एक चम्मच धनिया था, नमक स्वाद अनुसार डालेंगे और हम इसमें samosa का मसाला जो हमने पीस कर रखा था वो भी ऐड कर देंगे।
इस तरह से इसे ऐड करना है और ऐड करके हमें इसे अच्छी तरह से स्टर कर लेना है, यानी कि इसे अच्छे से हिला देना है और हम इसे मीडियम आंच पर पकाएंगे। फिर हम इसमें जो हमारे पास धनिया और हरी मिर्च का पेस्ट है हम वो भी इसमें शामिल कर देंगे और हम इसे अच्छी तरह से स्टर करेंगे। अब दो से तीन मिनट तक पकाने के बाद हम देखेंगे कि इसका कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है। अब हम इसमें हमारे मैश किए हुए आलू को ऐड कर देंगे। इस तरह से ऐड करना है आलू को। आलू को ऐड करके हम गैस बंद कर देंगे और हम इसे हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे। इसे अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसे ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। अब हमने यहाँ पर लिया है 200 ग्राम मैदा, एक चम्मच अजवाइन यानी कि कैरम सीड्स, एक चम्मच नमक और हमें चाहिए होगा दो टेबलस्पून वेजिटेबल ऑयल। यहाँ पर हमारे पास मैदा है, उसमें मैं अजवाइन और नमक को ऐड कर दूंगी। ऐड करके इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। अब अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसमें वेजिटेबल ऑयल भी ऐड कर देंगे। मैं यहाँ पर दो बड़े चम्मच ऑयल का यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो आप घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे डालने के बाद हमें इसे इस तरह से मसलना है और मिक्स करना है। अब अच्छी तरह से तेल मिक्स करने के बाद इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल इस तरह से होनी चाहिए। देखिए हाथों में दबाकर ये बिल्कुल कड़क हो जानी चाहिए। इस तरह से इसे ऐड करने के बाद अब मैंने एक कप पानी लिया है और इसे धीरे धीरे मैं करके मैं इसमें ऐड कर दूंगी और हम एक आ, मीडियम सॉफ्ट आटा गूंद लेंगे। आटा बहुत ज़्यादा कड़क नहीं होना चाहिए। देखिए इस तरह से मैंने आधा कप पानी यूज़ किया है इसे गूंदने के लिए और हम इसे इस तरह से मसाज देंगे। थोड़ा सा और पानी ऐड कर लेंगे और इसे अच्छी तरह से गूंदना है। अगर आपको लगे कि ये आपके हाथों में चिपकने लगी है तो आप इसमें एक चम्मच और तेल ऐड कर सकते हैं ताकि ये आपके हाथों पर चिपके नहीं। थोड़ा सा तेल ऐड करके हम इसे और अच्छी तरह से गूंद लेंगे। इसे इस तरह से मसाज देंगे। इसे अच्छी तरह से गूंदना है, वरना अगर हमारा आटा अच्छी तरह से गूंदा हुआ नहीं होगा तो samosa अच्छा नहीं बनेगा।
ये देखिए, ये अच्छी तरह से गूंद चुका है। अब हम इसे साइड में रख देंगे। अब हमने एक बड़ी सी लोई ले ली है इसकी। इसे हमने हाथों से फ्लैटन कर लेंगे और हम इसे अच्छे से एक रोल कर लेंगे। इस तरह से इसका शेप होना चाहिए और फिर हम इसे बीच में से कट कर देंगे। अब बीच में से कट करने के बाद देखिए इसकी थिकनेस इस तरह से होनी चाहिए, जैसे हम पराठा बनाते हैं उस तरह से इसकी थिकनेस होनी चाहिए। अब एक एज को पकड़ करके हम उस पर मैदा जो हमने पानी में मिक्स करके रखा हुआ था वो लगा देंगे और इसे इस तरह से दूसरे साइड से सील कर लेंगे। एक कोन का इसे शेप दे देंगे। अब एक कोन का शेप देने के बाद हम इसके बीच में अपने आलू और मटर की स्टफिंग ऐड कर देंगे। आलू और मटर की स्टफिंग हम दो से तीन चम्मच डालेंगे। डालकर हम इसे इस तरह से प्रेस करेंगे ताकि ये स्टफिंग नीचे तक चली जाए। इस तरह से देखिए इसे ऐड कर देंगे। इस तरह से ऐड करने के बाद अब हम हाथों में फिर से मैदा का वो एक जो हमने पानी में मिक्स करके रखा हुआ है वो लगा देंगे इसके साइड पर। और इस तरह से देखिए इसे इस तरह से फोल्ड करना है ताकि हमारा जो samosa है वो एक ही जगह पर खड़ा रहे। और इस तरह से हमें इसे सील करना है। अब हम इसे अच्छा सा एक शेप दे देंगे। ये देखिए, अब हमारा samosa बनकर रेडी है। इसी तरह से हम बाकी के जितने भी आटे हैं उसे इस तरह से ही शेप दे देंगे। देखिए, सबको इस तरह से शेप देना है। और यहाँ पर हमने चार से पाँच बड़े चम्मच वेजिटेबल ऑयल का डाल दिया है कढ़ाई में और उसे गर्म होने रख दिया है। देखिए, अब हम थोड़ा सा मैदा डालकर देखेंगे, तेल हल्का गर्म हो चुका है। अब हम इस हल्के गर्म तेल में हम जितने भी हमारे समोसे हैं तीन से चार, उन्हें ऐड कर देंगे।
क्योंकि हमारे पास बहुत बड़ी कढ़ाई नहीं है, इसलिए हम तीन से चार समोसे के समोसों को फ्राई करेंगे। अगर आपके पास बहुत बड़ी कढ़ाई हो तो आप सारे समोसे जो हैं वो एक ही बैच में फ्राई कर सकते हैं। अब हम इसे मीडियम आंच पर फ्राई करेंगे। देखिए, तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, वरना हमारा जो samosa है का जो ऊपर का लेयर है उस पर बिल्कुल बबल्स जैसा फॉर्म हो जाएगा और वो ऑयल के बबल्स फॉर्म हो जाएंगे और वो ज़्यादा दिखने में अच्छे नहीं लगेंगे। तो इस तरह से मीडियम आंच पर इसे पकाना है और बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पर भी नहीं पकाना है, वरना ये अंदर से बिल्कुल कच्ची रह जाएंगी और सिर्फ ऊपर से इसका कलर चेंज हो जाएगा। तो इस तरह से इसे बीच-बीच में स्टर करते रहेंगे और इसे मीडियम आंच पर हम पकाएंगे। देखिए, इस तरह से थोड़ा-थोड़ा सा तेल इसके ऊपर डालना है ताकि ये ऊपर से भी पक जाए और इसे धीरे-धीरे हम स्टर करेंगे। तो इसे हमें सारी साइड्स पर अच्छी तरह से फ्राई कर देना है। अब हम कुछ टाइम बाद देखेंगे कि इसका कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है, एकदम हल्का गोल्डन कलर आ चुका है। देखिए, हमने तेल को बहुत ज़्यादा गर्म नहीं किया था, इसलिए इस पर बिल्कुल भी बबल्स नहीं है। और अब ये पक चुकी है, हमने इसे डिश आउट कर लिया है। सो, हमने इसके साथ तीखी चटनी और मीठी चटनी रखी है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। And thanks a lot for watching my videos.